धीरे धीरे से, धीरे धीरे से मेरी ज़िंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल को चुराना। नमस्कार, मैं अनुराधा पौडवाल 26 नवंबर को पैनोरमा स्टार सीजन सिक्स के कार्यक्रम में पूर्णिया Bihar आ रही हूँ। मुझे पनोरमा ग्रुप के निर्देशक संजीव मिश्रा जी ने बुलाया है, तो हम सब मिलते हैं पनोरमा ई होम्स में शाम सात बजे। नमस्कार।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। JDU में एक तरफ जहां भीम संसद समापन कार्यक्रम को लेकर कल मिलर ग्राउंड में एक विस्तृत कार्यक्रम किया जा रहा है, इसकी अध्यक्षता नीतीश कुमार के बेहद करीबी और भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी कर रहे हैं। तैयारियां अब अंतिम रूप में है, कल इसमें कार्यक्रम किया जाएगा। दलित महादलित वोट बैंकों को अपने तरफ साधने के लिए ये पूरे कार्यक्रम का आयोजन कहीं ना कहीं होता हुआ दिख रहा है। देखिए, इसके पहले में हम हमने आपको गेम बड़ा में अपने संपादक नमन मिश्रा सर के साथ एक चर्चा की है, विश्लेषण किया है कि एक तरफ जहां भीम संसद कार्यक्रम चल तो रहा है, लेकिन JDU के अंदर सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है। JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह और अशोक चौधरी के बीच में जो दूरियां बढ़ी हैं, जो विवाद उत्पन्न हुआ है, ऐसे में इसका कहीं ना कहीं असर दिखता हुआ नजर आ रहा है। असर इसलिए दिख रहा है कि JDU के जो भीम संसद कार्यक्रम का कल मिलर ग्राउंड में होने वाला है, इस कार्यक्रम के पोस्टर से ललन सिंह सब जगह गायब होते हुए दिखे हैं। गेम बड़ा में इस पर हमने विस्तृत चर्चा कर दिया है, लेकिन राजनीति गलियारों से इसका इशारा धीरे-धीरे अब मिल रहा है कि JDU में सब कुछ ठीक-ठाक नहीं चल रहा है। कई बड़े पार्टी के दिग्गज नेता, कई प्रवक्ता इस बात के तरफ इशारा भी कर रहे हैं कि अब JDU में बड़ी टूट होने वाली है। ललन सिंह को लेकर सियासी पारा भी गर्म हो चुका है। आपको बता दें कि जिस तरीके से JDU में बड़ी टूट के लेकर तेजस्वी यादव के बारे में कहा गया है कि तेजस्वी यादव को लेकर JDU कहीं ना कहीं अब धीरे-धीरे मन बदल रहा है। आपको बता दें कि नीतीश कुमार की पार्टी में टूट के बाद JDU नेताओं का क्या होगा, कोई यहाँ गिरेगा, कोई वहाँ गिरेगा, ऐसी बातें लगातार हो रही हैं। इसके साथ ही आपको बता दें कि जिस तरीके से तेजस्वी यादव को सीएम कुर्सी सौंपने की चर्चा भी चल रही थी, ऐसे में बहुत सारे लोगों को ये नागवार गुजरा। और अब तो देखिए ललन सिंह और अशोक चौधरी के बीच ही दूरियां बढ़ चुकी हैं। यानी कि एक तरफ उनके पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं तो दूसरे तरफ नीतीश कुमार के बेहद करीबी मंत्री अशोक चौधरी हैं। एक ताकत दिखानी है, एक बात साबित करना है कि दलितों के बड़े चेहरे में से एक अशोक चौधरी हो सकते हैं।
महादलित। साथ ही साथ आपको बता दें कि जिस प्रकार से जातियों आंकड़ों में जिस तरीके से जाति आधारित जनगणना के बाद ये स्थितियां उत्पन्न हुई हैं कि अपने अपने जाति के लोगों को कैसे अपने पाले में रखा जाए, कैसे अपने साथ हितैषी बनाया जाए, ऐसे में ये कार्यक्रम एक तरीके से शक्ति प्रदर्शन भी हो सकता है। ये कार्यक्रम अशोक चौधरी के लिए भी अग्नि परीक्षा हो सकता है तो ललन सिंह के लिए भी अग्नि परीक्षा हो सकता है। कैसे होगा? तो पंचनामा में हमारे संपादक नमन मिश्रा सर ने कहा था कि एक तरफ जहां आरोप ये लगेगा कि ललन सिंह ने भीड़ को आने नहीं दिया, तो वहीं आरोप ये भी लगेगा कि अशोक चौधरी के पास जनाधार नहीं है, अपने नेताओं को के लिए लोगों के मन में विश्वास नहीं है। ये एक बड़ा गेम हो जाएगा। तो JDU में टूट के तरफ आगे बढ़ता हुआ पार्टी दिख रहा है। क्या होंगी स्थितियां स्पष्ट कल हम कर पाएंगे, लेकिन फिलहाल Bharat Live के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।